तो पहला सवाल क्या है हमारे इस वीडियो का? देखते हैं। 108 नंबर सवाल है ये ऑल ओवर एक बार आप ट्राई कर लो इसको। ये सवाल हमें कह रहा है कि किसी दो अंकीय संख्या को दो बार साथ साथ लिखकर एक चार अंकीय संख्या बनाई जाती है, जैसे पंद्रह पंद्रह, सैंतीस सैंतीस इत्यादि। और इस रूप से कोई संख्या निम्न में से किस प्रकार से पूर्णतः विभक्त होगी आपको ज्ञात करना। मतलब आप क्या कर रहे हो कि आ, संख्या को दो अंकों की संख्या है बार बार रिपीट कर रहे हो उसको। जैसे मान लो एक कोई संख्या है ए बी तो आप उसको एक बार और उसके पास लिख रहे हो ए बी और एक चार अंकों की आप संख्या बना रहे हो। तो ये जो संख्या है हमेशा किस नंबर से डिविजिबल होगी आपको फाइंड करना है। तो यहाँ पर क्या इस नंबर को मैं ऐसा लिख सकता हूँ? है या नहीं? इस तरीके से स्प्लिट करके हम लिख सकते हैं इसको। तो जैसे मान लो मैं आपके सामने लिख दूँ 519 तो क्या मैं इसको ऐसा नहीं लिख सकता 500 प्लस दस प्लस नौ स्प्लिट करके लिखा है। तो ये सेम चीज़ हमने यहाँ पे की। अब यहाँ तक आने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, देखो इसमें सौ कॉमन ले रहा हूँ, ठीक है? इन दोनों में मैं क्या कर रहा हूँ, सौ कॉमन ले रहा हूँ। तो जैसे ही मैंने सौ कॉमन लिया, अंदर क्या बचेगा, टेन ए प्लस बी। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक कॉमन ले रहा हूँ, तो अंदर क्या बचेगा, टेन ए प्लस बी। आप देखोगे tan A plus B, tan A plus B दोनों में इसका मतलब tan A plus B common ले लेते हैं, तो अंदर क्या बचेगा, hundred plus one, hundred plus one कितना हो गया, एक सौ एक। यानी क्या हुआ, इस प्रकार की कोई भी संख्या है जो दो अंकों की संख्या को चिपका कर बनी है, मतलब एक के पास एक रखने पर बनी है, इसका मतलब ये हुआ कि उस संख्या को जब आप स्प्लिट करके देखोगे तो वो कुछ इस प्रकार से मिलेगी और वो हमेशा और हमेशा 101 की मल्टीपल में होगी, 101 की मल्टीपल होगी। इसका मतलब वह जो संख्या है हमेशा <clears throat> ऑप्शन नंबर डी यानी 101 से डिविजिबल होगी होगी। क्लियर? तो ये था हमारे सवाल 108 नंबर सवाल, ठीक है। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का डिजिटल तैयारी यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है चेतन पारिक। आर एस agrwal की हिंदी वाली बुक हम सॉल्व कर रहे हैं। एक सवाल हमने कर भी लिया है इस पार्ट का, कौन सा पार्ट शुरू कर दिया है हमने, पार्ट नंबर 11 शुरू कर दिया नंबर सिस्टम चैप्टर का। 10 पार्ट अब तक आ चुके हैं, जरूर देख लेना सारे पार्ट। शुरुआत के कुछ पार्ट्स के अंदर कैलकुलेशन वाले सवाल है और उसके बाद के अंदर यूनिट डिजिट और रिमाइंडर थ्योरम के भी सवाल है। इस पार्ट से ऐसे सवाल शुरू होंगे जहां पर हम डिविजिबिलिटी रूल के कुछ सवाल देखेंगे, ठीक है। तो आपको काफी चीजें सवालों के साथ साथ सीखने को मिलेगी, आप मेरे साथ साथ बने रहिए और एक एक सवाल को ट्राई करते रहिए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की और देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। <clears throat> हमने 108 नंबर सवाल तो कर ही लिया था, उसके बाद हमारा अगला जो सवाल है, एक क्वेश्चन है हमारा 107 नंबर, ठीक है। 108 हमने कर लिया था, उससे पहले 107 नंबर क्वेश्चन को मिस कर दिया था हमने, कोई बात नहीं, इसको अभी हम कर लेते हैं, फटाफट से ट्राई कर लो इसको। ये सवाल हमें कह रहा है कि एक संख्या है ये कुछ इस प्रकार से छः सात तीन पाँच और ये एस्ट्रिक्स है और फिर वन है। ये कह रहा है सवाल कि यह जो संख्या है वो नौ से विभाज्य है, इसके लिए इस एस्ट्रिक्स का जो मान है वो न्यूनतम मान क्या हो सकता है, ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। नौ का डिविजिबिलिटी रूल अभी आपको याद होना चाहिए। जैसे जैसे सवाल आ रहा है वैसे वैसे मैं आपको उन नंबर्स के डिविजिबिलिटी रूल सिखा के चलूंगा और वैसे आपको याद होने ही चाहिए, एटलीस्ट ग्यारह या फिर तेरह तक तो एटलीस्ट आपको याद होने ही चाहिए किसी भी हालत, ठीक है। तो आप याद जरूर कर लें। यहाँ पर जैसे जैसे जरूरत पड़ेगी वैसे वैसे मैं आपको बता दूंगा।
तो नौ का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि सब अंकों का जो योग है वो नौ से डिविजिबल होना चाहिए। इन सबको जोड़ दो आप। तो छह और सात कितने हो गए? तेरह। तेरह और तीन कितने हो गए? सोलह। सोलह और पाँच कितने हो गए? इक्कीस। इक्कीस और एस्ट्रिक्स को जोड़ दो एक बार, इसको एक को जोड़ दो, यानी कितना हो गया? बाईस। तो बाईस प्लस एस्ट्रिक्स, ठीक है? ये जो संख्या आपको मिली है, ये नौ से डिविजिबल होनी चाहिए। तो ये देखते ही आप कह दोगे कि सर एस्ट्रिक्स की जगह आप पाँच रख लो। जैसे ही आप पाँच रखोगे तो ये सत्ताईस बन जाएगा और सत्ताईस बिल्कुल नौ से पूरी तरीके से डिविजिबल होता है है ना? होता है, इसका मतलब क्या हो गया? हमारा जो आंसर है वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी पाँच। आई बात समझ में? तो 108 नंबर वाला सवाल हमने पहले कर लिया था, उसके बाद हमने 107 भी कर लिया है। अब आगे बढ़ेंगे 109 नंबर सवाल इस बुक के। एक एक सवाल हम यहाँ पे कर रहे हैं, आप मेरे साथ साथ बने रहिए और एक एक सवाल को जो है ट्राई ज़रूर करते रहिए, ठीक है? ये है हमारा 109 नंबर क्वेश्चन, फटाफट से इसको एक बार देख लो, ट्राई कर लो अपनी तरफ़ से। सवाल कह रहा है कि P और Q अंक क्या निरूपित करेंगे ताकि ये कंडीशन जो है सेटिस्फाई हो जाए। मतलब Q का अधिकतम संभव मान क्या है? बेसिकली आपको Q का अधिकतम संभव मान आपको पूछा है, ठीक है? ये कह रहा है कि five P nine plus two Q eight और ये जो प्लस का थ्री टू सेवन है उसको मैं उस तरफ़ भेज दूँगा तो माइनस का हो जाएगा, तो एक हज़ार एक सौ चौदह में से तीन सौ सत्ताईस घटा लोगे, जो भी चीज़ मिलेगी वो मुझे इस तरफ़ लिख दूँगा मैं। तो देखते हैं यहाँ पर एक हज़ार एक सौ चौदह में से अगर मैं तीन सौ सत्ताईस को माइनस करता हूँ, यहाँ पर क्या मिलेगा, चौदह में से सात चला जाएगा सात, दस में से दो चला जाएगा आठ हो गया, सही है। उसके बाद यहाँ पर दस में से तीन चला जाएगा तो सात हो गया और फिर ये तो ज़ीरो ही है, यानी कितना मिल गया मुझे सात सौ सत्ताईस मिल गया, ठीक है। कितना मिल गया सात सौ सत्ताईस। यहाँ तक आई बात समझ में। अब हम इसको भी स्प्लिट करेंगे। जब भी ऐसा कोई केस मिल जाए जहाँ पर आपको पी क्यू के बारे में नहीं पता पड़ पा रहा है तो आप स्प्लिट कर सकते हो। देखो एक तरीका यहाँ पर आप ऑप्शन बी यूज ले सकते हो, ठीक है, ऑप्शन बी यूज ले सकते हो। बिना ऑप्शन कैसे करना है तो वो तरीका आपके सामने मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आप इसको ऐसा लिख सकते हो क्या, पाँच सौ प्लस दस पी प्लस नौ, और इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो दो सौ प्लस दस क्यू प्लस आठ, ये किसके बराबर हो जाएगा, सात सौ सत्ताईस के बराबर। पाँच सौ और दो सौ कितने हो गए, सात सौ, सात सौ और नौ कितने हो गए, सात सौ नौ, सात सौ नौ में आठ भी जोड़ लो आप, ठीक है, तो सात सौ नौ के अंदर आठ जोड़ा तो कितना हो गया ये हमारे पास, ये हो गया सात सौ सत्रह। सात सौ सत्रह जब उस तरफ चला जाएगा तो सात सौ सत्ताईस में से सात सात सौ सत्रह घटेगा तो ये मिल जाएगा दस, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन पी प्लस का टेन क्यू इज इक्वल में टेन। देखो पाँच सौ और दो सौ सात सौ हो गया, सात सौ और नौ सात सौ नौ, सात सौ नौ के अंदर आठ जोड़ दिया तो ये कितना हो गया फिर कुल मिला के सात सौ सत्रह, उस तरफ चला गया, माइनस कर देगा। यहाँ पे दस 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 सारे घट गए तो आप देख सकते हो पी प्लस क्यू जो है आपको कितना मिल रहा है? वन मिल रहा है। P plus Q जो है आपको कितना मिल रहा है? वन। अगर वन मिल रहा है तो Q के अधिकतम संभव मान के लिए P को आप ज़ीरो रख लो तो फिर आपको Q कितना मिल जाएगा? वन मिल जाएगा। Q one हो गया, ये हमारा क्या है? करेक्ट आंसर। ऑप्शन के अंदर नहीं है तो हो सकता है हमने कहीं ना कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक की है, एक बार चेक कर लेते हैं ताकि कोई गड़बड़ ना रहे। एक हज़ार एक सौ चौदह में से मैंने क्या कर दिया, तीन सौ सत्ताईस को माइनस कर दिया तो चौदह में से सात चला गया, बिल्कुल सात है यहाँ पे, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर हमने लिखी, यहीं पे हमने गड़बड़ कर दी है माइनस करने में, इसको सही करते हैं। हाँ, तो चौदह में से सात चला जाएगा, सात आ गया, उसके बाद यहाँ पर ज़ीरो बचेगा, दस में से दो चला जाएगा तो यहाँ पर कितना आएगा, आठ आएगा, ठीक है। उसके बाद दस में से तीन चला जाएगा तो यहाँ पर कितना आएगा, सात आएगा। ये हमें चीज मिलेगी सात सौ सत्तासी, ठीक है। यहाँ पर क्या मिलेगा, सात सौ सत्तासी मिलेगा। I hope ये मिस्टेक आपने मेरे से पहले ही पकड़ ली थी, ठीक है। अब सेवन एट सेवन में से सेवन वन सेवन जब आप माइनस कर लोगे इसमें से, ठीक है, तो पीछे आपको कितना मिलेगा, सत्तर मिलेगा, ठीक है। ये जो है चीज किसके बराबर होगी, सत्तर के बराबर होगी। इसका मतलब ये क्या होगा, सात होगा। और अगर आपने P को ज़ीरो रखा है तो फिर Q कितना मिलेगा, सात मिलेगा, सात मिलेगा। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी क्या है हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर? तो I hope अच्छी तरीके से ये सवाल समझ में आ चुका है आपको। और इस सवाल को आप डायरेक्ट ऑप्शन से भी अप्रोच कर सकते थे। आप वन बाय वन ऑप्शन पकड़ो, Q की जगह रखो और P की जगह न्यूनतम वैल्यू रखते जाओ। न्यूनतम वैल्यू तो फिर ज़ीरो ही पॉसिबल है, तो ज़ीरो रख लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। देखो अगला सवाल है 110 नंबर सवाल। फटाफट से ट्राई करो, हर एक सवाल को आपको ट्राई करना है। जैसे इस सवाल में चार की डिविजिबिलिटी रूल की जरूरत पड़ेगी, तो अगर आपको याद नहीं भी है तो देखो मैं समझा दूँगा। सवाल कह रहा है कि ये संख्या है, कम से कम इसमें क्या जोड़ोगे ताकि जो योगफल है वो चार से पूर्णतया विभक्त हो जाए। अब कोई भी संख्या चार से विभक्त होने के लिए क्या कंडीशन है कि उसके लास्ट के दो डिजिट के अंदर आठ का भाग, सॉरी दो, चार का भाग पूरा पूरा जाना चाहिए। हम चार की डिविजिबिलिटी चेक कर रहे हैं, यानी चार का पूरा पूरा भाग जाना ही चाहिए उसमें। तो आप 89 के अंदर क्या जोड़ो ताकि एक ऐसी संख्या मिले जो चार से डिवाइड हो जाए, और न्यूनतम ऐसे तो खूब सारी संख्या आप जोड़ोगे तो मिल जाएगा चार से डिवाइड, लेकिन कम से कम संख्या होनी चाहिए। तो फिर आपके दिमाग में आ रहा होगा सर तीन जोड़ लो, क्योंकि 89 और तीन कितने होते हैं, 92 होते हैं, और 92 के अंदर चार का डिवाइड बिल्कुल पूरी तरीके से जा रहा है, ठीक है। अगर पूरी तरीके से जा रहा है तो फिर हमें क्या जोड़ने की जरूरत है, तो हमें तीन जोड़ने की जरूरत है। आई बात समझ में? तो यही है हमारे चार के डिविजिबिलिटी, डिविजिबिलिटी का रूल, विभाजकता का नियम, कि लास्ट के दो अंकों के अंदर चार का भाग पूरा पूरा जाना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, देखो यहाँ पर आपको 11 के डिविजिबिलिटी रूल सीखने को मिलेगा। फटाफट से एक बार आप अपनी तरफ से इसको ट्राई कर लो। सवाल कह रहा है कि एक कोई संख्या है, ये रही eight zero three six four और टू, ये संख्या कम से कम इसमें आप क्या जोड़ो ताकि जो योगफल है वो 11 से पूरी तरीके से विभक्त हो जाए, ठीक है। आप इसके अंदर क्या जोड़ो कि जो संख्या है वो 11 से पूरी तरीके से विभक्त हो जाए। मान लिया कि आपने x जोड़ा, अब आप x जो भी जोड़ोगे जोड़ोगे तो लास्ट वाले डिजिट में जोड़ोगे, यूनिट डिजिट के अंदर ही जुड़ेगा जो चीज है, है ना। तो दो के अंदर वो चीज जुड़ेगी, यानी जो लास्ट का डिजिट है ना उसको आप ऐसा लिख सकते हो दो प्लस एक्स। दो की जगह क्या लिख दिया आपने, दो प्लस एक्स लिख दिया कि मैंने एक्स जोड़ा।
ठीक है? अब 11 का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि ऑल्टरनेट नंबर्स का सम लो और उनका डिफरेंस कर लो। ऑल्टरनेट नंबर्स मतलब एक छोड़ के एक, आठ, तीन और चार को जोड़ लो, कितना होगा ये आठ और चार, बारह बारह और तीन कितने हो गए पंद्रह। और इसमें से आप घटा लो दूसरे जो ऑल्टरनेटिव वाला पेयर बन रहा है, देखो ज़ीरो और छः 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 और ये जोड़ोगे तो कितना हो गया छः और दो आठ हो गए। और ब्रैकेट के बाहर क्या है माइनस है तो ये क्या हो जाएगा आ, ये भी माइनस का बन जाएगा, ठीक है। और ये जो डिफरेंस है हमेशा क्या आना चाहिए, ज़ीरो आना चाहिए। आपको ऑल्टरनेट नंबर्स का सम लेना है और उसका डिफरेंस हमेशा ज़ीरो आना चाहिए, ठीक है। ये है इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल। तो पंद्रह में से आठ चला जाएगा, कितना मिल गया सात, तो सात माइनस एक्स बराबर अगर ज़ीरो है, इसका मतलब एक्स का जो मान है कितना मिल गया, सात मिल गया। एक्स का मान अगर सात मिल गया, इसका मतलब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है देखो हमारे पास 112 नंबर सवाल है, इसके अंदर भी 11 का डिविजिबिलिटी रूल के बारे में ही सवाल है। ये देखो ये कह रहा है कि ये संख्या है, इसमें ये जो एस्ट्रिक्स है इसका मान क्या होगा ताकि ये संख्या 11 से पूरी तरीके से विभक्त हो जाए, ठीक है। तो एक पाँच छः इसको मैं एक्स लिख रहा हूँ, ठीक है, फिर नाइन फोर टू, एक छोड़ के एक संख्या है लो, ठीक है, और ये वाला <clears throat> ये चार के साथ, ठीक है। तो पहले तो जोड़ो, एक और छह कितने हो गए सात, सात और नौ कितने हो गए, ये हो गए सोलह, सोलह और दो कितने हो गए अठारह। इस अठारह में से इसको घटा लो, पाँच प्लस एक्स प्लस चार कितना हो गया नौ प्लस एक्स, तो ये नौ प्लस एक्स क्या बन जाएगा माइनस का एक्स हो जाएगा क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस है। और ये जो डिफरेंस है किसके बराबर होगा, ज़ीरो के बराबर होगा। अब अठारह में से नौ चला जाएगा तो नौ मिलेगा, तो नौ माइनस एक्स बराबर अगर ज़ीरो है तो एक्स का मान कितना आया, नौ आया। अगर एक्स का मान नौ है इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो I hope सारे डिविजिबिलिटी रूल आपको साथ साथ में याद होते चल रहे हैं, यहाँ पर लगभग सारे ही आ जाएँगे, कुछ अगर आ, नहीं आ पा रहा है तो वो आप जरूर याद कर लेना उनको, ठीक है। जो इस बुक के अंदर है ना वो मैं आपको जरूर सारे करा दूँगा। <clears throat> यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, आठ के डिविजिबिलिटी रूल के बारे में सवाल है कि इसके अंदर आप कम से कम क्या जोड़ो ताकि जो योगफल है वो आठ से विभक्त हो जाए, ठीक है। तो आठ से विभक्त होने के लिए क्या डिविजिबिलिटी रूल होता है कि लास्ट के तीन डिजिट के अंदर आठ का डिवाइड जाना चाहिए, ठीक है। लास्ट के तीन डिजिट के अंदर आठ का डिवाइड जाना चाहिए। अगर आप देखो 116 के अंदर आठ का भाग लगाओ तो देखो भाग जा ही नहीं रहा है, तो फिर 116 के अंदर आप क्या जोड़ो ताकि एक ऐसी संख्या मिले जो आठ से विभक्त हो जाए। ध्यान रखें कम से कम संख्या जोड़नी है क्योंकि खूब सारी संख्याएँ हैं जो जोड़ने पर आठ से विभक्त हो सकता है, लेकिन आपको कम से कम संख्या जोड़नी है, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पर क्या जोड़ेंगे तो आपके दिमाग में आ रहा होगा सर यहाँ पे चार जोड़ लो, क्योंकि जब मैं चार जोड़ता हूँ तो ये 120 बन रहा है और 120 में 8 का डिवाइड हम बिल्कुल आसानी से लगा सकते हैं पंद्रह बार में, है ना। तो यहाँ पे हमें क्या जोड़ने की जरूरत है, यहाँ पे हमें चार जोड़ने की जरूरत है, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल क्या है देख लेते हैं।
अगला सवाल है आपके पास फिर से 11 की डिविजिबिलिटी से संबंधित सवाल है। हर एक सवाल को आपको ट्राई ज़रूर करना है एक एक सवाल को आपको ट्राई ज़रूर करना है। नहीं ट्राई करोगे तो वो प्रैक्टिस मेरी हो जाएगी, आपकी प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, इस सवाल को देख लेते हैं। ये संख्या पूर्णतया 11 से विभक्त है, इसके लिए y का जो मान है वो क्या होगा? संख्या क्या है? वन वाई तीन वाई और छः एक छोड़ के एक संख्या पकड़ो तो कितना हो गया दस, और ये वाली पकड़ लो, कितना हो गया टू वाई। इन दोनों का जो डिफरेंस है, क्या होना चाहिए? ज़ीरो होना चाहिए। इसका मतलब y का जो मान है वो कितना आ रहा है? पाँच आ रहा है। Y का मान अगर पाँच आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है? आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है देखो। अगला सवाल है हमारा 115 नंबर सवाल। फटाफट से इस सवाल को देखो, ट्राई करो। क्या कहना चाह रहा है ये सवाल? तो ये क्वेश्चन हमें कह रहा है कि ये जो संख्या है पूर्णतया 11 से विभक्त है, तो फिर एस्ट्रिक्स का मान क्या होगा? वही सेम सवाल है, फटाफट से देख लो एक बार आप। तो चार आठ तीन दो सात एक्स और आठ अगर 11 से डिविजिबल है, इसका मतलब ऑल्टरनेट नंबर का सम करो और उनका डिफरेंस लो। तो चार और तीन कितने हो गए? सात सात और सात चौदह चौदह और आठ कितने हो गए? बाईस। इसमें से आप घटा लो, क्या घटाओगे? आठ और दो दस हो गए, दस और एक्स कितने हो गए? दस प्लस एक्स। तो दस प्लस वाला एक्स माइनस का एक्स बन जाएगा, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर क्या है? माइनस का साइन है, ठीक है। और ये जो है बराबर किसके रहेगा? ये बराबर रहेगा मेरे पास ज़ीरो के बराबर रहेगा। यहाँ तक आई बात समझ में। अब यहाँ तक आने के बाद आप एक चीज़ देखोगे, बाईस में से अगर आप दस घटाते हो तो आपको मिल गया बारह, ठीक है, और ये उस तरफ चला जाएगा तो क्या हो गया? एक्स हो गया। यानी आप यहाँ पर देख सकते हो कि x का मान बारह मिल रहा है, मतलब आप, आपको यहाँ पर क्या रखने की जरूरत है? यहाँ पे आपको बारह रखने की जरूरत है। अब क्या आप यहाँ पे बारह रख सकते हो क्या? नहीं रख सकते, सिंगल डिजिट नंबर आना चाहिए। तो हमने या तो कैलकुलेशन मिस्टेक की है या फिर क्या करना है, देखो दूसरा तरीका मैं आपको बता देता हूँ। पहले एक बार कैलकुलेशन वापस चेक कर लेते ताकि कोई गड़बड़ हो तो पकड़ में आ जाए। चार आठ तीन दो सात एस्ट्रिक्स और आठ था, चार और तीन सात, सात और सात कितने हो गए? चौदह, ठीक है, और चौदह और आठ कितने हो गए? बाईस यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में आठ और दो हो गए दस, और ये है एक्स, तो दस में से एक्स चला गया, सामने कितना मिल गया? जीरो। चलिए ठीक है, तो यहाँ तक हमने करके देख लिया, ये सब कुछ करने पर हमारा काम नहीं बैठा। तो ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल देखो, अगर जीरो से नहीं बैठ रहा है तो आप फिर यहाँ पे ग्यारह रख लो, यहाँ पे आप क्या रख लो? ग्यारह रख लो, क्योंकि डिविजिबल डिफरेंस जो है वो या तो जीरो हो या ग्यारह के मल्टीपल में हो। तो जीरो से तो नहीं बैठा तो हम ग्यारह रख के देख लेते। कैलकुलेशन वापस मैंने इसलिए चेक की ताकि कोई गड़बड़ हो तो हमें पता चल जाए। तो ये हमारा काम नहीं बैठा तो फिर मैंने क्या रख लिया? ग्यारह रख लिया, ठीक है। तो बाईस में से दस जाएगा, बारह मिल गया, ये ग्यारह इस तरफ आएगा, बारह में से ग्यारह घटा लोगे तो एक्स का जो मान है कितना आएगा? एक आएगा। मतलब आपको यहाँ पे क्या रखने की जरूरत है? यहाँ पे आपको एक रखने की जरूरत है। जैसे ही आप यहाँ पर एक रखोगे तो जो संख्या आपको मिलेगी वो ग्यारह से पूरी तरीके से डिविजिबल होगी। क्लियर? तो I hope अच्छी तरीके से सारे सवाल आपको समझ में आ रहे हैं। अगर समझ में आ रहे हैं तो वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर आपको जरूर लिख के बताना है कि सारी चीज़ें समझ में आ रही है, और लाइक भी जरूर करना है वीडियो को।
और साथ ही साथ जो जो लोग कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की या फिर बात करो आप एसएससी की तो सबके साथ शेयर करना, ठीक है? ये सवाल क्या है कि छोटे से छोटा मान बताओ आप एस्ट्रिक्स का, ताकि ये जो संख्या है नौ से पूरी तरीके से विभक्त हो, नौ से डिविजिबिलिटी चेक करनी है तो कोई भी संख्या नौ से डिविजिबल कब होती है? जब उस संख्या के अंकों का योग नौ से डिविजिबल हो। तो यहाँ पर हम अंकों का योग करते हैं, छः, सात, तीन, पाँच, एस्ट्रिक्स की जगह एक्स लिख रहा हूँ और ये हो गया वन। सारे के सारे अंकों को जोड़ो तो छः और सात कितने हो गए? तेरह तेरह और तीन कितने हो गए? सोलह सोलह और पाँच कितने हो गए? ये हो गए इक्कीस, और इक्कीस और एक कितना हो गया? बाईस। तो बाईस प्लस एक्स जो है, ये जो चीज़ है, ये डिविजिबल होनी चाहिए किससे? नौ से। तो एक्स की जगह आप क्या रखोगे? तो आपके दिमाग में आ रहा होगा सर एक्स की जगह पाँच रख लो, क्योंकि पाँच रखोगे तो बाईस और पाँच सत्ताईस हो जाएँगे, सत्ताईस के अंदर नौ का भाग पूरी तरीके से जा रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है आपके पास फिर से नौ का डिविजिबिलिटी रूल के हिसाब से ये सवाल है, फटाफट से इसको भी आप देख लो, ट्राई कर लो। एक संख्या है हमारे पास छः सात एक एक्स चार आठ तीन, फटाफट से इनको अगर हम जोड़ें तो ये कितना हो गया तेरह, ये चौदह, चौदह और चार अठारह, ठीक है, और अठारह और आठ कितने हो गए, अठारह और आठ हो गए छब्बीस, छब्बीस और तीन कितने हो गए उनतीस, और प्लस क्या है एक्स। अब आप एक्स की जगह क्या लिखोगे तो आपके दिमाग में आ रहा होगा सर एक्स की जगह सात लिख लो, क्योंकि जब आप सात लिखोगे तो ट्वेंटी नाइन और सेवन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन और सेवन हो जाएगा हमारे पास थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स पूरी तरीके से डिविजिबल है नौ से। इसका मतलब एक्स का जो एस्ट्रिक्स यानी एक्स का जो मान है वो क्या होगा, option number C seven. Clear? तो I hope guys जो जो सवाल मैंने आपको इस वीडियो के अंदर कराए हैं आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुके हैं और आपने मेरे साथ साथ ट्राई भी किया है। पहले पार्ट से लेके अब तक सारी चीज़ें आपको देखनी है, कोई भी चीज़ मिस नहीं करनी है। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। Thank you.
Please like, share, subscribe digital तैयारी।